Hello friends, welcome to Gyanseva24. So आज हम करने वाले हैं eduteria 5K का practice set number 35 and 36। तो चलिए इसको हम स्टार्ट करते हैं। सो, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत में दीर्घकालिक राजकोषीय नीति की घोषणा किस वित्त मंत्री द्वारा की गई है? तो ये किया गया है बीपी सिंह के द्वारा। किसमें? तो बीपी सिंह के द्वारा जो है भारत में दीर्घकालिक राजकोषीय नीति का उद्घोषणा किया गया है। जो वित्त मंत्री हैं कौन? वीपी सिंह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत सरकार की राजकोषीय नीति का निम्न में से कौन एक उद्देश्य नहीं है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर दिया हुआ है कि अंतर्राज्यीय व्यापार का नियमन जो है किसका उद्देश्य नहीं है? तो भारत सरकार की राजकोषीय नीति का है यह उद्देश्य नहीं है क्या? अंतर्राज्यीय व्यापार का नियमन। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किसमें हाइड्रोजन बंधन नहीं पाया जाता है? किसमें हाइड्रोजन बंधन नहीं पाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा एच टू एस। क्या हो जाएगा? एच टू एस में जो है हाइड्रोजन बंधन नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व कौन सा है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाए क्लोरीन। जो क्लोरीन होता है ये जो है इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व होता है सबसे अधिक। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A chlorine. Next question दिया हुआ है कि एल्युमिनियम को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जा सकता है? तो किया जाता किया जाता है विद्युत अपघटन द्वारा। किसको शुद्ध किया जाता है? तो एल्युमिनियम को विद्युत अपघटन द्वारा एल्युमिनियम को शुद्ध किया जाता है। नेक्स्ट है कि यूरोपा निम्न में से किस ग्रह का उपग्रह है? यूरोपा जो है किस ग्रह का उपग्रह है? तो बृहस्पति ग्रह का उपग्रह है। कौन सा? यूरोपा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि शरद विषुव की स्थिति कब होती है? शरद विषुव की स्थिति कब होती है? तो 23 सितंबर को होती है। किसका? शरद विषुव की स्थिति। नेक्स्ट कि मियाना जल ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? मियाना ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है फिलीपींस में। कौन सा? तो मयान मियाना ज्वालामुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सी जल संधि अंडमान सागर एवं दक्षिण चीन सागर को जोड़ती है? तो कौन सी ऐसी जल संधि है? तो ये है मलक्का जल संधि। कौन सी जल संधि है? मलक्का जल संधि। और किसको किसको जोड़ती है? तो अंडमान सागर और दक्षिण चीन सागर को जोड़ती है मलक्का संधि। नेक्स्ट है कि ग्रैंड कैनियन बांध किस नदी पर स्थित है? कौन सा बांध? तो ग्रैंड कैनियन बांध स्थित है कोलोरेडो नदी पर। कहाँ पर है? कोलोरेडो नदी पर है। कौन सा बांध? तो ग्रैंड कैनियन बांध।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि मा भारतीय मानक समय रेखा निम्न में से किस राज्य से होकर के गुजरती है? कौन सी? तो भारतीय मानक रेखा जो गुजरती है उड़ीसा से होकर के गुजरती है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारतीय मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु है। तो कैप कोमोरिन, कैप कोमोरिन जो है भारतीय भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु है कैप कोमोरिन। नेक्स्ट है कि मुलिल ला दर्रा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो यह उत्तराखंड में है। कौन सा दर्रा? तो मुलिंग ला दर्रा, मुलिंग ला दर्रा है उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि संकटपन्न जीव समुद्री गाय कहाँ पाई जाती है? तो संकटापन्न जो समुद्री गाय है ये पाई जाती है मन्नार की खाड़ी में। कहाँ पर? मन्नार की खाड़ी में संकटापन्न जम समुद्री गाय पाई जाती है। नेक्स्ट है कि निमाड़ी निम्न में से किसकी नस्ल है? निमाड़ी जो है किसकी नस्ल होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा गाय की। निमाड़ी जो होती है ये गाय की नस्ल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किस लौह अयस्क में लोहे का अंश सर्वाधिक होता है? तो मेग्रेटाइट जो होता है, मेग्रेटाइट में लौह अयस्क में जो है सबसे अधिक जो होता है लोहे का अंश पाया जाता है किसमें? मेग्रेटाइट में। नेक्स्ट है कि परमाणु क्रमांक 20 वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, कितना हो जाएगा परमाणु क्रमांक 20 वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2882 होता है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि वाहनों में साइड मिरर के रूप में निम्न में से किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। कहाँ पर? तो वाहनों में साइड मिरर के रूप में यूज होता है उत्तल दर्पण। ठीक है। नेक्स्ट दिया है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत चुंबकीय तरंग है? तो विद्युत चुंबकीय तरंग इस चारों ऑप्शन में कौन हो जाएगा? तो एक्स तरंगे। कौन हो जाएगा? एक्स तरंगे जो है विद्युत चुंबकीय तरंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि दृश्य विकिरण की खोज किस वैज्ञानिक ने की? दृश्य विकिरण की खोज किसके द्वारा किया गया? तो न्यूटन के द्वारा किया गया। किसकी खोज? दृश्य विकिरण की। ठीक है। नेक्स्ट है कि संविधान के अनुच्छेद एक के अंतर्गत यूनियन ऑफ स्टेटस में निम्न में कौन सम्मिलित है? बताइएगा यूनियन ऑफ स्टेटस जो है अनुच्छेद एक के अंतर्गत कौन सम्मिलित है? तो केवल राज्य हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल राज्य।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि 1923 का झंडा सत्याग्रह या ध्वज सत्याग्रह किस शहर में आयोजित किया गया था? तो ये किया गया है नागपुर में। कब? तो नागपुर में जो है 1923 का झंडा सत्याग्रह या ध्वज सत्याग्रह आयोजित किया गया था। कहाँ पर? तो नागपुर में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि तमिलनाडु सरकार द्वारा केंद्र राज्य संबंधों में सुधार के लिए राजमन्नार समिति का गठन कब किया गया? ये किया गया है 1970 ईस्वी में। किस सरकार के द्वारा? तो तमिलनाडु सरकार के द्वारा केंद्र और राज्य के सुधारों में राजमन्नार समिति का गठन किया गया है 1970 में। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस वर्ष भारत में राष्ट्रीय आपात लागू नहीं हुआ? तो किस वर्ष में राष्ट्रीय आपात लागू नहीं हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा 1965 ईस्वी। कब हुआ है? 1965 में राष्ट्रीय आपातकाल लागू नहीं हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि अब तक ऐसे कितने प्रधानमंत्री हैं जो पहले राज्यसभा सदस्य रह चुके हैं? किसने अब तक कितने ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो राज्यसभा के सदस्य रह चुके हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फोर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि किस अनुच्छेद के तहत राज्य तथा संसद को राज्य सूची के विशेष पर विधि बनाने हेतु अधिकृत कर सकती है? तो ये जो अनुच्छेद दो सौ उनचास है, इसके तहत जो है राज्य और संसद दोनों राज्य सूची के विषयों पर जो है विधि बना सकती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी S M M S P की अवधारणा किस समिति द्वारा की गई है? न्यूनतम समर्थन मूल्य का तो ये किया गया है लक्ष्मीकांत झा समिति के द्वारा। किसके द्वारा? तो लक्ष्मीकांत झा समिति के द्वारा। नेक्स्ट है कि भारत में पहली बार जेंडर बजट कब पेश किया गया है? जेंडर बजट कब पेश किया गया है? तो ये किया गया है 2005-6 में किया गया है पहली बार जेंडर बजट पेश। नेक्स्ट है कि कौन बहुआयामी गरीबी सूचकांक के आयामों में शामिल नहीं है? जो खुशहाली है ये शामिल नहीं है गरीबी सूचकांक के आयामों में। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि अदृश्य निर्यात का अर्थ क्या होता है? अदृश्य निर्यात का अर्थ तो हो जाएगा सेवाओं का निर्यात। सेवाओं का निर्यात को क्या बोल सकते हैं? तो अदृश्य अदृश्य निर्यात का अर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर दिया हुआ है कि राजद्रोही सभाओं को रोकने के लिए अधिनियम जो है 1908 में बनाया गया था। ये जो ऑप्शन है ये गलत है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि गांधी जी ने व्यक्तित्व सत्याग्रह किस वर्ष शुरू किया? तो किस वर्ष शुरू किया गया था? ये किया गया है 1940 में। कब किया गया है? 1940 में किया गया है। और क्या चालू किया गया? तो व्यक्तिगत सत्याग्रह जो है 1940 ईस्वी में साथ चालू किया गया है। नेक्स्ट है कि त्रिपुरी संकट के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? किस संकट के बाद? तो त्रिपुरी संकट के कार के बाद जो है कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। तो ये चुना गए हैं राजेंद्र प्रसाद जो चुने गए हैं त्रिपुरी संकट के बाद कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है कि वेन सांग की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन का प्रसिद्ध नगर कौन था? तो वाराणसी था। किस समय? तो वेन सांग के भारत यात्रा के समय सूती कपड़ों का उत्पादन का प्रसिद्ध नगर था वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि कौन सा हड़प्पा स्थल घग्गर नदी के किनारे स्थित था? तो कालीबंगा जो है स्थित है कहाँ पर? तो हड़प्पा स्थल घग्गर नदी के किनारे स्थित है ये कालीबंगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि उदयन किस वंश का शासक था? तो उदयन जो है, उदयन जो है हर्यक वंश के शासक थे। कौन था? तो उदयन था, ये था हर्यक वंश के शासक। ठीक है, नेक्स्ट है कि कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी लाहौर। कहाँ थी? लाहौर में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन एक मंदिर ईंटों से निर्मित है? तो जो भीतर गांव का मंदिर है ये निर्मित था ईंटों से। नेक्स्ट है कि तारीख ए फिरोज शाही की रचना किसके द्वारा की गई है? तो ये किया गया है जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा। किसकी रचना? तो तारीख ए फिरोज शाही की रचना जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा किस वर्ष की गई? तो ये किया गया है 1932 ईस्वी में। किसकी घोषणा? तो सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा 1932 ईस्वी में। नेक्स्ट है कि खेड़ा का युद्ध कब हुआ था? तो ये हुआ है 1707 ईस्वी में। किसका युद्ध? तो खेड़ा का युद्ध।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से किस जंतु में गमन के लिए कूटपाद पाए जाते हैं? तो किस में पाए जाते हैं? तो अमीबा में जो है कूटपाद पाए जाते हैं गमन के लिए। नेक्स्ट है कि सरसों किस फूल का पौधा है, किस कुल का है? तो सरसों जो होता है कुशीफेरी, क्रूसीफेरी जो है कुल का पौधा होता है सरसों। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि श्वसन के दौरान निम्न में से किसका विघटन नहीं होता है? तो किसका विघटन नहीं होता है? तो विटामिन का विघटन नहीं होता है श्वसन के दौरान। नेक्स्ट है कि अपच का उपचार करने के लिए निम्नलिखित में से किस औषधि का प्रयोग किया जाता है? तो अपच का उपचार करने के लिए एंटासिड, एंटासिड औषधि का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से कौन वायु प्रदूषण का मॉनिटर करता है? वायु प्रदूषण को मॉनिटर तो लाइकेन जो है ये मॉनिटर करता है किसको? तो वायु प्रदूषण को। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन ठोस स्नेहक का उदाहरण है? तो जो ग्रेफाइट होता है ये उदाहरण है ठोस स्नेहक का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि इसमें फसल है, दूसरी तरफ खरपतवार है, बताना है कि इसमें से कौन है जो सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पे दिया हुआ है धान, धान जो है बथुआ खरपतवार से इसलिए सुमेलित नहीं है। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर option number B. Next question दिया हुआ है कि निम्न में से कौन जड़ का उदाहरण नहीं है? जड़ का उदाहरण नहीं है आलू, तो आलू जड़ नहीं बल्कि तना होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हुआ है कि निम्न में से कौन सा जोवियन ग्रह नहीं है? जोवियन ग्रह इनमें से कौन सा नहीं है? तो मंगल ग्रह जो होता है ये जोवियन ग्रह नहीं कहलाता है। नेक्स्ट है कि बिग बैंग की घटना कितने वर्ष पूर्व हुई है? कौन सी घटना? तो बिग बैंग की घटना ये हुआ है तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पूर्व। कब? तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पूर्व में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि कोयला निम्न में से किस प्रकार की शैल का उदाहरण है? तो ये उदाहरण है अवसादी शैल का। कौन सा? तो कोयला जो है अवसादी शैल का उदाहरण होता है। नेक्स्ट है कि वायुमंडल में हीलियम गैस के आयतन के अनुसार प्रतिशत है, तो कितना होता है हीलियम गैस वायुमंडल में? तो zero point zero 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 five होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सारगैसो सागर किस महासागर का भाग है? कौन सा सागर? तो सारगैसो सागर किस महासागर का भार है? तो अटलांटिक महासागर का भार है। कौन सा सागर? सारगैसो सागर। नेक्स्ट है कि अंडमान और निकोबार को कौन सा जल क्षेत्र अलग करता है? तो अलग करता है दस डिग्री चैनल जो है अलग करता है किसको? तो अंडमान और निकोबार को अलग करता है दस दस डिग्री चैनल। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि कश्मीर घाटी निम्न में से किन दो पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित है? तो ये स्थित है बृहद हिमालय और पीर पंजाल हिमालय के अंतर्गत जो है कश्मीर घाटी स्थित है। नेक्स्ट कि पोचमपाद परियोजना किस नदी पर स्थापित की गई है? तो यह स्थापित की गई है गोदावरी नदी पर। कौन सी परियोजना? तो पोचमपाद परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत में टिन का अधिकतम उत्पादन किस राज्य में होता है? तो किसमें होता है? तो छत्तीसगढ़ राज्य में होता है। किसका अधिक उत्पादन? तो टीन का अधिकांश उत्पादन। नेक्स्ट है कि महावीर ने अपना उपदेश किस भाषा में दिया है? तो प्राकृत भाषा में दिए हैं महावीर ने अपना पहला उपदेश। नेक्स्ट है कि शुंग शासकों ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की थी? ये विदिशा में स्थापित किया गया था। किस शासकों ने? तो शुंग शासकों ने अपनी राजधानी विदिशा में स्थापित की थी। नेक्स्ट है कि चेदी वंश का शासन संस्थापक कौन था? चेदी वंश का संस्थापक कौन था? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा महामेघवान। कौन थे? महामेघवान थे जो चेदी वंश के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि प्रथम हुण आक्रमण किसके समय में हुआ? तो स्कंदगुप्त में जो हुआ था प्रथम हुण आक्रमण हुआ था स्कंदगुप्त के समय में। नेक्स्ट है कि गजनवी, मोहम्मद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण कब किया था? तो ये किया गया था एक, एक सौ दस सौ पच्चीस ईस्वी में। किस मंदिर पे? तो सोमनाथ मंदिर पर। और किसने करवाया था? तो मोहम्मद गजनवी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो ये किया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा वाला मस्जिद का निर्माण कराया गया था। नेक्स्ट है कि सल्तनत काल का वह शासक जिसने खम्स नामक कर से कई कोई हिस्सा नहीं लिया, तो वो कौन थे? तो सिकंदर लोदी थे, जो कि सल्तनत काल में खम्स नामक जो है कोई जो है कर का हिस्सा नहीं लिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि सरहिंद का युद्ध कब हुआ? तो सरहिंद का युद्ध हुआ है 1555 ईस्वी में सरहिंद का युद्ध हुआ था। नेक्स्ट, पंचतंत्र का अनवार ए सुहेली नाम से फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया है? तो हुसैन इब्न अली वैज ने अनवार ए सुहेली नाम से फारसी भाषा में पंचतंत्र का जो है अनुवाद किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किसे मुगल बादशाह द्वारा निजाम उल मुल्क की उपाधि दी गई है? तो ये चिन किलिंच खां को, चिन किलिंच खां को दिया गया है मुगल बादशाह द्वारा निजाम उल मुल्क की उपाधि। नेक्स्ट है कि अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था किस वर्ष लागू की गई थी? जो अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था होता है सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू किया गया था। कब? सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सार्वजनिक समाज की स्थापना किनके द्वारा की गई थी? तो जो है महादेव गोविंद रानाडे के द्वारा किया गया था सार्वजनिक समाज की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि मद्रास की संधि किनके बीच हुई थी? तो अंग्रेज एवं हैदर अली के बीच में हुआ था। कौन सी संधि? तो मद्रास की संधि। नेक्स्ट है कि नवजीवन समाचार पत्र के संपादक कौन थे? इसके संपादक जो थे महात्मा गांधी थे। किसके संपादक? तो नवजीवन समाचार पत्र के संपादक। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि कागजी मुद्रा या कृत्रिम मुद्रा है तो क्या होता है? तो विशेष आहरण अधिकार वाला जो मुद्रा होता है उसको बोलते हैं कागजी मुद्रा या कृत्रिम मुद्रा। नेक्स्ट है कि केंद्रीय बजट में पूंजीगत प्राणियों के अंतर्गत निम्न में से कौन शामिल नहीं होता है? तो जो निवेश होता है वो शामिल नहीं होता है। कहाँ? तो केंद्रीय बजट में पूंजीगत प्राप्तियों के अंतर्गत नहीं शामिल होता है, वो होता है निवेश। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि सिकंदर की मृत्यु के बाद भारत ने अपने गर्दन से दासता का जुआ उतार फेंका, साथ ही अपने गवर्नर की हत्या कर दी। इस मुक्ति युद्ध का नायक सेंडोक्रोट्स था। कौन था? सेंडोक्रोट्स था। चंद्रगुप्त के विषय में यह किसने लिखा है? तो ये लिखा गया है जस्टिन के द्वारा। किसके द्वारा? तो जस्टिन के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब कोई देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करता है तो उसका प्रभाव होता है, कैसा होता है? तो निर्यात सुस्त हो जाता है और आयाम महंगा हो जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? निर्यात सस्ता हो जाता है और आयात महंगा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि आज़ादी के बाद से अब तक कितनी बार भारतीय रुपयों का अवमूल्यन किया गया है? तो कितनी बार किया गया है? तो तीन बार किया गया है अब तक, आज़ादी के बाद से लेकर अब तक भारतीय रुपयों का वन अवमूल्यन तीन बार किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि विशेष मुद्रा भंडार अंत के अंतर्गत शामिल होता है, तो कौन शामिल होता है विशेष मुद्रा भंडार के अंतर्गत? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विशेष आहरण अधिकार, आईएमएफ के पास रिजर्व बैंक, स्वर्ण भंडार और विदेशी पारिस्थितिका परिस्थितियां। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन और चार, चारों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिया हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत में ऊन ऊनी वस्त्र की पहली मिल कहाँ स्थापित किया गया था? ये कानपुर में किया गया है। कौन सा? तो ऊनी वस्त्र का पहला मिल स्थापना हुआ है कानपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि संसदीय शासन प्रणाली की प्रमुख विशेषता है, तो क्या होता है प्रमुख विशेषता? तो दोहरी कार्यपालिका और विधायिका एवं न्यायपालिका के मध्य सामंजस्यपूर्ण संबंध, ये जो होता है ये होता है यहाँ पे शासन प्रशासन प्रणाली की मुख्य विशेषता होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number third. Next question दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा कथन मूल अधिकारों के संबंध में सभी नहीं है? ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ये असीमित नहीं होती है, ये अस्थायी भी नहीं होती है, ये क्या होता है? वाद योग्य होता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कि तीनों सही है, तो राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question दिया हुआ है कि एक अनुच्छेद जिसके बिना संविधान अर्थविहीन है, यह संविधान की आत्मा और हृदय है। बी आर अंबेडकर का यह कथन किस अनुच्छेद में सम्मिलित है? ये जो अनुच्छेद है अनुच्छेद बत्तीस में सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से कौन लोकसभा तथा राज्यसभा की संयुक्त बैठक बुला सकता है? ये बुलाता है राष्ट्रपति जो है यही बुलाता है लोकसभा तथा राज्यसभा की संयुक्त बैठक। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है? तो इसका इनका इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद जो है छिहत्तर में दिया गया है। कौन सा? तो महान्यायवादी की नियुक्ति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की संचित निधि से धन निकालने के लिए निम्न में से किसका अनुमोदन अनिवार्य है? ये संसद का कार्य है। किसमें? तो संचित निधि से धन निकालने के लिए संसद का यहाँ पर अनुमोदन करना अनिवार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संसद की लोकसभा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति करती है। तो ये नियुक्ति किसका कर, किया जाता है? तो लोकसभा अध्यक्ष का किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया हुआ है कि कौन सा एक सदिश राशि नहीं है? तो विद्युत धारा जो होता है ये विद्युत, ये जो सदिश राशि नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि किसी वस्तु को अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखा जाए तो इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा? इसका जो प्रतिबिंब होगा वो हो जाएगा वास्तविक, समान और आकार हो जाएगा इसका सेम किस पे? तो जब कोई भी दर्पण को वक्रता केंद्र के बीच में रखा जाएगा तब। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि कौन चुंबकीय पदार्थ नहीं है, अनुचुंबकीय पदार्थ नहीं है, इनमें से कौन? तो एल्युमिनियम जो है अनुचुंबकीय पदार्थ नहीं है। नेक्स्ट है कि प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसने दिया था? तो किसने के द्वारा दिया गया है? तो न्यूटन के द्वारा दिया गया है प्रकाश तरंग सिद्धांतों में इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोलर कुकर में उपयोग किया जाता है, क्या उपयोग किया जाता है सोलर कुकर में? क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन जर्मन सिल्वर मिश्र धातु के अवयव है? ये जो अवयव होता है टीन, तांबा और चांदी का है, जिसकी सिल्वर मिश्र धातु का अवयव है कौन? तांबा, चीन और चांदी। नेक्स्ट, कौन सा गुण यानी सी ओ टू को सी ओ से भिन्न करता है? ये अलग करता है प्रकाश की उपस्थिति में जल से क्रिया जो होता है ये अलग करता है, सी ओ टू को सी ओ से भिन्न बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि स्टार फिश किस संघ का जंतु है? तो जो स्टार फिश होता है ये इकाई इनोडर्मेटा का संधि जो है जंतु का ये जो है संघ है किसका? तो स्टार फिश का इकाई डोनामेटा। ठीक है, नेक्स्ट है कि क्वाशियोरकोर तथा मैरेस्मस रोग किस कमी से होता है? ये जो होता है प्रोटीन की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न विटामिन बी थ्री किसके उपापचय में सहायक है? किसके उपापचय में सहायक है? तो ट्रिप्टोफैन अमीनो अम्ल जो है बी विटामिन बी थ्री के उपाचायक के रूप में सहायक है कौन? तो ट्रिप्टोफैन अमीनो अम्ल। नेक्स्ट है कि मस्तिष्क का कौन सा भाग भारत की अधिक तापमान तापक्रम नियंत्रित करता है? जो हाइपोथैलेमस होता है ये जो है नियंत्रित करता है शरीर का ताप और तापमान नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा हार्मोन वृद्धि रोधक हार्मोन प्राप्त होता है? तो एस एब्सिसिक अम्ल जो होता है इससे प्राप्त होता है वृद्धि रोकक पदार्थ हार्मोन। नेक्स्ट है कि प्रोटीन का पाचन शरीर के किस अंग से होता है? तो ये जो आमाशय से होता है प्रोटीन का पाचन के शरीर का अंग।